राजस्थान में कोरोना संक्रमितों का आकड़ा दिनबदीन बढ़ता जा रहा है प्रदेश में कोरोना संक्रमितों का आकड़ा 99 हो चुका है इसे बीच प्रदेश के सम्वेदन शील मुख्यमंत्री अशोगहलोत ने गर्बवती महलाओं के प्रसव के लिए विशेश इंतजाम करने के निर्देश दिये साथ ही मुख्यमंत्री अशोगहलोत ने एक बार फिर इशपष्ट निर्देश देते वे कहा कि कोई भी मजदूर भूका ना सोए मुख्यमंत्री अशोगहलोत ने क्या-क्या निर्देश दिये जाननी के लिए देखिए पॉलिटॉक्स की है खास रिपोर्ट ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठा देश भर में कोरोना का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है ऐसे में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या दिन बादिन बढ़ती जा रही है राजस्थान में रविवार को भी आठ नए कोरोना संक्रमित मरीज पाए गए वहीं प्रदेश में कोरोना पॉजिटिव मामलों की संख्या बढ़कर नतर्पू गई है दो लोगों की मौत भी हो चुकी है प्रदेश में लगातार बढ़ते जा रहे कोरोना संक्रमित को देखते वे समवेदन सील मुख्यमंत्री अशो गहलोत ने अधिकारियों को निर्देश दिये हैं कि प्रदेश के सभी जिलों में गर्बवती महिलाओं के प्रसव की संभावी जानकारी जुटाई जाए को लगाया गया था लेकिन केंद्र के निर्देशों पर रविवाराज से सभी राज्यों की सिमाओं को सील कर दिया गया है अब अपने राज्यों को जाने वाले मजदूर जाआ हैं वही रहेंगे वही सीम गहलोत पीएम मोधी को खतलिक कर रहतकारियों के लिए के देश के सभी राज्यों को एक मुस्त एक लाग खरोड रुपी की साहता भी मांग चुके हैं सीम अशोग गहलोत ने अपने निवास पर कोरोना वाइरस से प्रदेश में उत्पन इस्थती की समिक्षा बैठक में उच्चा अधिकारियों को निर्देश देते वे कहा के विभिंजिलों में गर्ववती महिलाओं की ट्रेकिंग कर प्रसव की संभावी तारीक की जानकारी जुटाई जाए और तय तारीक पर प्रसव के लिए समुचित विवस्था की जाए सीम गहलोट ने आगे कहा कि आइसोलेशन, क्वारंटाइन, अत्वा ट्रांजिट शिवरों में रह रही गर्ववती महिलाओं की विशेश देखबाल की जाए वर्तमान माहोल में सभी गर्ववती महिलाओं की प्रती जिम्मेदारी में राज्य सरकार कोई कोता ही नहीं होने देगी CM गहलोट ने आगे कहा कि राज्य सरकार को समाद के सभी जरुरतमंद और वंचित वर्गों के प्रती अपनी जिम्मेदारी को निर्वहन करना है ऐसे में गरीब तपके की गर्बवती महिलाओं के लिए शुरक्षित गर्ब, टीका करन और प्रसव से जुड़ी आवशक्ताओं की पूर्ती सुनिश्चित की जाएगी सीम गहलोत ने निर्देश दिये की इस काम में महिला चिकित्सकों और स्वास्ते कारिकरताओं के अलावा राज्यसरकार में पदस्थापित, महिला अधिकारियों, कर्मचारियों जो इस्थानिय निवासी हैं उनकी भी मदद ली जा सकती है VICM गहलोत ने निर्देश देते वे कहा कि जिला कलेक्टर राज्य सरकार की विभिन विभागों में काररत इस्थानी अधिकारियों एवं कर्मचारियों की भी सूचिया तैयार करें उनको COVID-19 महामारी से जुड़े विभिन अभियानों में वालन्टियर के रूप में भूमी का निभाने के लिए नियोजित करें इन कर्मियों से मुख्यत भेगर लोगों, वन्चितों एवं जरुतमंदों के लिए भोजन और खाद्य सामगरी की उपलब्दता सुनिचित करवाने के काम में लिया जा सकता है वे वालन्टियर कोई परिशानी आने पर जिलाइस्तर पर इस्थित वार्रूम में सूच नकर मदद कर सकते हैं और इस्थानी प्रशाशन भी आवश्यक्ता होने पर उनकी सेवाईन ले सकता है सीम गहलोट ने लोकडाउन के दोरान सभी लोगों को घरों से बाहर नहीं निकलने की वेवस्था सुनिचित करने के लिए बहतर काम करने वाले पुलिस के अधिकारियों और कर्मचारियों को साधुवा दिया सीम गहलोट ने पुलिस महानी देशक से कहा कि वे स्वेम फील्ड में अच्छा काम करने वाले पुलिस कर्मिकों की होसला आफजय करे ताकि दूसरे लोग भी उनसे प्रोस्साइथ हों दूसरी तरफ केंदर सरकार के निर्देश पर देश भर में लोकडाउन के बाद जारी पलायन को रोकने के लिए राधस्थान में सभी सीमाएं रविवार राज से सील कर दी गई है प्रदेश के सभी जिलों में रविवार देश शाम से ही अंतर राज्य बॉर्डर पर पुलिस और प्रशाषन ने इसकी तैयारियां शुरू कर दी है ACS राजीव सरूप ने बताया कि लोकडाउन की ये सवधी में कोई भी नियोक ताक किसी भी मजदूर को नौकरी से नहीं निकालेगा वह उसे पूरा वेतन मिलेगा वही मजदूरों के मकान मालिक भी इनसे एक माह का किराया नहीं वसुलेंगे प्रदेश में रहे रहे सभी मजदूरों को फूड पैकेट एवं सुखाराशन उपलब्द करवाया जाएगा राजीव सरूप ने आगे बताया कि मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने इस पश्ट निर्देश दिये हैं कि कोई भी व्यक्ती बूखा नहीं सोए भोजन उपलब्द करवाने के लिए हल्प लाइन, कंट्रोल रूम एवं पुलिस को सूचित करने के लिए कहा गया है प्रदेश में तीजी से बढ़ रही कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या से चिंतित मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने उच्चा अधिकारियों को 12,000 वेंटीलेटर एवं अधिक से अधिक टेस्ट किट का इंतिजाम करने के निर्देश दिये हैं वही सीम गहलोत ने पियें मोदी को पत्र लिग कर गरीबों की साहेता और कोरोना की रोक्ताम के लिए आवश्यक उपायों को लागू करने के उद्यश्य से देश के सभी राज्यों को एक मुस्त एक लाग करोड रुपे अनुदान उपलप्त करवाने की मांग की है इसके साथ ही सीम गहलोत ने विविन प्रदेशों के मुख्य मंत्रियों को पत्र लिखकर प्रवासी राजस्थानियों के लिए भोजन पानी की पूर्ती शुनिश्चित करने का अनुरोध भी किया सीम गहलोत ने अपने एक अन्य पत्र में कोविट-19 महामारी को देखते वी भारत सरकार द्वारा घोशित आर्थिक पैकेज के लिए पी एम मोदी को धन्यवाद देते वी कहा कि इस महामारी से भारत सरकार और राज्यों को संयुक्त रूप से लड़ना होगा सीम गहलोत ने अपने पत्र में लिखा कि भारत सरकार भारतिय रिजवर बैंक को निर्देश प्रदान करे कि राज्यों को एक लाग करोड रुपे विशेश ब्याज रहित वैज और मिन्स अग्रिम के तौर पर दे यह विवस्ता एक अप्रेल 2020 से 11 महीनों के लिए की जाए साथ ही कर एवम गैर कर राजस्व में आई भारी कमी को ध्यान में रखते हुए राज्यों को मिलने वाली सुध रिंसीमा में दो प्रतिशत की अतिरिक्त रिंसीमा की तुरंत अनुमती की मांग भी की बतादे राजस्थान में रविवार को कोरोना पोजिटीव मरीजों के साथ नई केस सामने आए शनिवार को 6 नई कोरोना पोजिटीव केस सामने आय थे गौरतलब है कि प्रदेश के भीलवाडा जिले में कोरोना संक्रमन के सबसे जादा 25 मामले सामने आ चुके हैं वहीं जैपूर में 10, जुन्जुनों में 7, जोतपूर में 13, प्रतापगड में 2, डुंगरपूर में 2, अजबेर में 4, पाली, सीकर और चूरू में एक-एक संक्रमित मरीज सामने आया है ऐसे में कुल मिला कर प्रतेश में कोरोना संक्रमितों की संख्या अब 59 पहुच गई है वहीं 489 मरीजों की जाज रिपोर्ट अभी प्रक्रियादीन है पॉलिटॉक्स प्यूरो जैपूर